हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में मैं आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे जिंगी पार्सल। ये बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में और आसानी से बन जाते हैं। आप इसे बच्चों को खिलाएं, बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं इसे। ये डोमिनोज स्टाइल जिंगी पार्सल बना रहे हैं। इसके लिए पहले हम डो लगा लेंगे। इसके लिए हमें तेल लगेगा one fourth cup vegetable oil, three tablespoon sugar है, दो टीस्पून नमक है और वन टेबल स्पून ईस्ट लिया है, ड्राई एक्टिव ईस्ट है। तीन कप मैदा है और एक कप मैंने गुनगुना पानी लिया हुआ है। हम इसका डो बना लेते हैं। पहले हम ईस्ट बना लेंगे, ईस्ट को एक्टिव कर लेंगे। मैंने बाउल में ईस्ट ले लेते हैं। ईस्ट पूरा ईस्ट ले लें, इसी में हम शुगर डाल देंगे। अब जो हमने गुनगुना पानी लिया था वो भी हम इसी में डाल देंगे। आप थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें और इसको मिक्स करके बीस मिनट के लिए ढक के रख दें ताकि एक्टिव हो जाए। मैं पूरा पानी डाल दूँगी। पूरा पानी का यूज़ कर लिया मैंने एक कप। इसी से हम बीस मिनट हो गए हैं, इसको फर्मेट हो गया है अच्छे से। अब हम डो लगा लेंगे। मैदा ले लेते हैं। मैदे में ही हम ऑयल, नमक और ईस्ट डालकर इसका हम आटा गूँथ लेंगे। नरम आटा गूँथना है हमें। हम पूरा डो का इस्तेमाल, पूरे ईस्ट का जो पानी बनाया था उसका पूरे का इस्तेमाल करेंगे हम। इसी से आपका आटा लग जाएगा आराम से, आपको अलग से पानी लेने की ज़रूरत नहीं है। हम आटा लगा लेंगे इसको मिक्स करके अच्छे से। ये हमने आटा तैयार कर लिया है। ये बहुत ही नरम है, इसको आप तेल लगा के अच्छे से नरम कर लें और इसे ढक के दो से तीन घंटे के लिए आप रख दें ताकि फूल जाए। दो से तीन घंटे हो गए हैं, हम प्लेट हटा के देखते हैं कि कितना फूला है। ये डबल हो गया है। अब मैं इसे प्लेट में निकाल लेंगे। इसे प्लेट में निकाल के आप अच्छे से मसलें। दस से पंद्रह मिनट के लिए आपको इसे अच्छे से मसलना। अगर ये आपके हाथों में चिपक रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा मैदा ले लें। मैदा डाल के इसको आपको अच्छे से मसलना है। इससे ये आटा बहुत अच्छे से आपके हाथ में चिपकेगा भी नहीं और बहुत अच्छे से गूँथ जाएगा। इसे अच्छे रगड़ रगड़ कर मसल मसल कर नरम कर लें। आटा तैयार है। अब हम जिंगी पार्सल के अंदर जो डो रहता है, फीलिंग रहती है, वो हम भर लेंगे।
फीलिंग के लिए हमें लगेगा पनीर लिए हैं, इसे छोटे छोटे चौकोर टुकड़ों में काट लिया है, मेयोनीज़ लिया हुआ है, हरीरा मेयो लिया हुआ है। ये जब मेयोनीज़ आप जितनी मेयोनीज़ ले उससे आधा हरीसा सॉस ले, हरीसा मेयो ले। ये मक्के का आटा है और ये सूखे मसाले हैं। सूखे मसाले में मैंने काली मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर, पिज़्ज़ा सिजलिंग और नमक लिया है। पिज़्ज़ा सिजलिंग आप चाहे तो कोई सी भी हर्ब्स यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसे मिला लेंगे, मिक्स कर देंगे पनीर में सभी चीज़ों को, सभी को मिक्स कर लें। पनीर में सभी मसाले मिला लें और दोनों मेयो को भी मिक्स कर देते हैं। आप अगर एक चम्मच मेयोनीज़ ले रहे हैं तो आधा चम्मच हरीसा मेयोज़ लें। आप उसके जगह दूसरे भी मेयो यूज़ कर सकते हैं। ये मिक्सचर तैयार है हमारा, हम इसे एक तरफ रख देते हैं और जो हमने डो बनाया था उसमें से हम लोई ले लेते हैं, उसे बेल लेते हैं। इसे हम बेल लेंगे मक्के का आटा लगा के। आप चाहे तो मैदा भी लगा सकते हैं। मक्के का आटा लगाने से ये डोमिनोज स्टाइल जैसा दिखता है बाहर से और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। इसे हम बेल लेंगे। बेल लिया है, इसे हम तीन तरफ से फोल्ड करेंगे। हमें तिकोना बनाना है इसे। हम तीन तरफ से अंदर थोड़ा सा फोल्ड कर देंगे। बीच में जो जगह खाली बची है इसमें हमने जो पनीर का फिलिंग बनाई थी वो रहा डाल देंगे। आप इसमें कोई सी भी फिलिंग यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बच्चों को तो बाहर की चीज़ें पसंद आती तो उन्हें बाहर के जैसे ही बनाना पड़ के देना पड़ता है, तभी बच्चे शौक़ से खाते हैं। अब इसे मैं फ़ोल्ड कर दूँगी। इसे आप अच्छे से फ़ोल्ड करें क्योंकि जब ये बेक करने आप इसको रखते हैं तो जब ये फूलते हैं तो इनकी ये खुल जाती है, कोने खुल जाते हैं इनकी। ये फूलता है तो खुलने लगता है, इसलिए आप इसे अच्छे से चिपका दें। इसे चिपका दिया है। इस पर मैं ऑयल ब्रश कर दूँगी। आप चाहे तो मिल्क वॉश कर सकते हैं इसके ऊपर। मैंने ऑयल वॉश किया है। अब इस पर जो पिज़्ज़ा सिजलिंग हमने ली थी वो उसकी एक परत डाल देंगे। आप चाहे तो कोई सी हर्ब्स डाल सकते हैं, आपको जो पसंद हो। मैंने पिज़्ज़ा सिजलिंग ली है, हम पिज़्ज़ा सिजलिंग की एक परत डाल देते हैं। ये तैयार है। इसी तरह मैंने बाकी के जिंगी पार्सल भी तैयार कर लिए हैं। मैंने चार जिंगी पार्सल बनाए हैं। दो हम कढ़ाई में बनाएंगे, गैस स्टोव पे बनाएंगे और दो हम माइक्रोवेव में बेक करेंगे। चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। पहले आप गैस पे एक बर्तन रख दें, मोटे तले का बर्तन रखें आप, उस पर एक कटोरी नमक डाल दें, एक लोहे की रिंग रख दें। अगर आपका तला पतला है तो आप इसके ऊपर एक कटोरी रख दें ताकि थोड़ा सा ऊंचा हो जाए। इसमें अब zingy parcel रख देती हूँ। इसे मैंने प्रीहीट किया है दस मिनट। बर्तन को गर्म कर लें आप पहले पाँच दस मिनट तक। अब इसे हम ढक कर पंद्रह से बीस मिनट के लिए पकने देंगे। जो टाइम माइक्रोवेव में लगता है वही टाइम इसमें भी लगता है, थोड़ा बहुत ही टाइम का अंतर बैठता है। आप धीमी आंच पे बनाएं इसे, तेज़ आंच पे ना बनाएं। अब जो हमने बनाया दूसरे बनाए तो उसे हम माइक्रोवेव में रख देते हैं।
माइक्रोवेव पे आपको 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर 20 मिनट के लिए रखना है और बीच बीच में आपको चेक करते रहना है, क्योंकि सबके माइक्रोवेव का टेम्परेचर अलग होता है। मैं इसमें रख दिया है माइक्रोवेव में, इसे स्टार्ट कर देती हूँ। ये देखिए, पाँच मिनट से ऊपर हो गया, ये अच्छे से फूल गए हैं। माइक्रोवेव वाले भी फूल गए हैं अच्छे से। अब हम इन्हें होने देते हैं, ढक, ढके रहने देते हैं। ये अच्छे से फूल रहे हैं, नीचे से भी अच्छे से पक जाते हैं और ऊपर से भी अच्छे से पक जाते हैं। ये बन के तैयार है। मेरे को पंद्रह मिनट से ऊपर हो गया है। दोनों को माइक्रोवेव के भी मैंने निकाल लिया। ये माइक्रोवेव की जिंगी पार्सल है। देखिए कितने अच्छे बन के तैयार हुए हैं। और ये जो कढ़ाई में हमने बनाए थे वो भी बहुत अच्छे बन के तैयार हुए हैं। दोनों ही खाने में एक जैसे लगते हैं, दोनों टेस्टी हैं। आप इसे सॉस केचप के साथ सर्व करें, बच्चे इसे बहुत शौक से खाते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.